कि अज़कर मैं अंजली मिश्ट्राउव स्वगत है आपका हमारे चानल में आपको बता दें कि शारुक खान की अपकमिंग फिल्म पथान को लेकर लगातार कॉंट्रोवर्सी देखने के लिए बिल रही है पथान के गाना बेशरम रंग को लेकर काफी जादा कॉंट्रोवर् रिलीज कर दिया गया है दाई मिनिट के इस ट्रेलर को इस तरीके से एडिट करके बनाया गया है ताकि लोगों का अटेंशन बटोरा जाए आप सोच रहे होंगे कि आखर इस ट्रेलर में कभी जो है जैहिंद के नारे लगाए गए है तो भारत माता की बात कहीं गई है और क तरीके से पठान फिल्म को बॉयकॉट किया जा रहा है जिस तरीके से फिल्म के गाने को लेकर काफी जादा आप कह सकते हैं कॉंट्रोवर्सी देखने के लिए मिली बेश्रम लग में दिपिका पदकोन की बिक्नी पर जो बावाल हुआ जिस तरीके से सिनेवा हॉल से पठा का विशे बना हुआ है क्योंकि इसे लोग कह रहे हैं बॉयकॉट ट्रेंड से बचने का एक उपाए बतादे ट्रेलर की रिलीज होते ही हम इंटो में वाइरल भी हुआ शोचल मीडिया पर ट्रेंड भी हुआ ट्रेलर में शारुक खान का अवतार देखने के लिए मिला लाक्स उताने का दुनका चाहरा नजहरा आता है इसके बाद ही जो है शारुखान के एंट्री होती है ट्रेलर में डिपल का पाडिया बताती है कि यह ग्रूप इंडिया पर टगर ट्रेंड टाक की प्लान कर रहा है फिर वह कहती है कि अब पठान के वनवास का वक्त खतम और इसके बाद वह जबर्दस टैक्शन के साथ जो है सामने आते हैं बताते आपको ट्रेलर में आपको ऐसे कई डायलक्स सुनने को मिलेंगे जो देश भक्ती की भावना के ओत्प्रोत है जैसे शारुखान बोलते हैं कि एक सोलजर यह नहीं पूस्ता था यह नहीं पूस्त पठाने के लिए निकलते हैं और इसमें आप देख सकते हैं ग्रूप यह उसका कोई एम नहीं है पठान का वनवास खत्म होने वाला है भारत को बचाने के लिए भारत की जो है महिला शोलजर है वह उसी ड्रेस में फाइट करती है फाइट लोकेशन भारत के बाहर से है तो स फिर्म के ट्रेलर से भी नाखुष नजर आ है वाले ट्रेलर को उन्होंने इस तरीके से एडिट करके डाला धाई जो है मिलेट का यह ट्रेलर की ताकि लोग गये कि देश को बचाने के लिए यह कर रही है देश भक्ती के ओत्रोथ है जै भारत जै हिंद के नारे काई बार लेकिन शारुकान का यह टाक्टिक्स जो है वह काम करता नजर नहीं आ रहा है क्योंकि यह देखने के बाद एक लोग कहते हैं कि आखिर पठान ट्रेलर को लेकर इतना हाइप क्यों बनाया गया है यह तो देखका लगता है कि एक वीडियो गेम है तो इन्होंने पोस्ट किय हरियों में हिंदुस्तानी के तरफ से यह पोस्ट किया गया इतना ज्यादा हाइप क्यों बनाया गया यह तो ऐसा लग रहा है कि हम जो है वीडियो गेम देख रहे हैं क्यारके ने भी ट्रेलर को काफी आप कह सकते हैं कि असी उडाई उसमें बहुत सारे सीन को लेकर उन्हो मिष्रण है उससे मेरा फस्ट अदी इंस सब का जो है िसक्तर से सारा है अबरग नोग बोई करके से ट्रोल कर रहे हैं मिन बना रहे हैं और खेंगे हैं कि अख सब्सक्राइब नहीं यह तरीलर इतना अजीब सा क्यों बनाए गया है यह तो लग रहा है कि वीडियो गेम है जısके देख रहे हैं लेकिन आप कह सकते हैं कि इन सब के भी पूछ सकते हैं ध्यान देने वाली बात है कि इन सब के भी ट्रेंड ऐसा भी एक वेक्ति हैं विकास आहिर उना लिखा था कि भावुक अपील की है कि अगर पठान फ्लॉप हो गई तो उनका घर बिख जाएगा आइए हम सबी मिलकर घर बेशने से उनकी साहता करें तो बॉइकॉट पिठान अभी भी ट्रेंड कर रहा है लोग कह रहे हैं कि इतना पैसे लगे सारी चीजे हैं तो वह उनसे अगर नहीं होता है तो उनका घर बिखने के काफी जादा चांसे से तो साफ तो और पर अपनी अपनी तर बिखने करेंड यहां वनहीं डुक रही है कारण जिस तरीके से हमिशा से एक पूट्रे किया है । पॉल्ल बॉल्योड ने अपना Кणव से प्रयास किया है । पेनी यह से बॉल पैरricsे नेवीच भी वहान नहीं रही होता है लेकिन शोशल मेडिया क्श कर ऊपुए अपनी इमेज डामिज कंट्रोल तो यहीं है यह फिल्म के अंदर चाहे कुछ भी हो फिल्म के ट्रेलर में पूरा भक्ती आप कैसे हैं कि देश भक्ती दिखाई गई है और कहीं न कई बॉइकन ट्रेंट से बचने के लिए मेकर मेकर्स का यह दाव है कि ठाइब मनिट के ट्रेलर में ह और यह मुवी हमने इस अरीक scent बढ़ाई है जो भारत को बचाना है जा भारत हिंद के हमने नारत लगा है भारत माता को कई बाल बात करई गयी है ताकि जो सलगिनगोहां णाद कि तो इसे यह देम के बूने हैं चाहरे बचाने तो से जागकर देखनेちゃा अब देखने के बाद हमें पदा चलेगा कि all-to-all स्टोरी क्या है लेकिन साथ तर पर ट्रेलर से भी लोग खुश नजर नहीं है उसे वीडियो गेम बताया तरह तरह की चीज़े कहीं तो दूसरी तरफ अगर आप देखेंगे इतर से मेकर से दाव खेल रहे हैं ताकि से बचा परियास कर रहे हैं अब यह दाओ कितना सफर रहा यह आने वाले 25 जैनवरी को पता चल जाएगा जब यह फिल्म सिनेवा घरों में दस्तक देगी और से भी हम आपको अप्डेट रखेंगे कि फिल्म का क्या कुछ कलेक्शन हुआ है किस तरीके से फिल्म चल रही है फिलाल क कर दो